Diwali की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं और मेरी तरफ से आप सभी को एडवांस में Diwali की हार्दिक शुभकामनाएँ। Diwali मनाइए, बिंदास तरीके से Diwali मनाइए, मिठाइयाँ खाइए, दिए सजाइए, जिसको पटाखे चलाने चलाइए, जिसको पटाखे नहीं चलाने मत चलाइए। एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप दिल्ली में रहते हो, एनसीआर में रहते हो, तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया पटाखे नहीं चला सकते, तो भाई मत करना ऐसे काम। लोगों को बहुत तकलीफ हो रही है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, मेरे भी गले की वाट लगी हुई है। पर अच्छी अच्छी पिक्चर्स लेना मत भूलिएगा। और जिनके पास में प्रोफेशनल कैमराज हैं उनके कैमराज डेफिनेटली अब तक बैग्स में जा चुके होंगे, और नहीं गए तो मुझे पता है आप रख दोगे। और आपके घर में आपके मम्मी पापा भाई बहन सभी तैयार होंगे अपने बेस्ट कपड़ों में, मेकअप के साथ में, तो उनकी पिक्चर्स खींचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब उनकी पिक्चर्स खींचने के लिए आपके पास में एक बहुत अच्छा कैमरा है, परफेक्ट कैमरा है जो आपकी पॉकेट में रखा हुआ, उसको निकाल लो और उसको निकाल करके अच्छी अच्छी Diwali की पिक्चर्स कैप्चर करो, क्योंकि यही Diwali की पिक्चर आपको अगले पूरे साल याद दिलाएंगी कि आपने कैसी Diwali मनाई थी। और अगर एक फोटोग्राफर हो और तब भी अच्छी पिक्चर नहीं खींचोगे smartphone से, तो यार कोई आपको फोटोग्राफर नहीं मानने वाला। तो आज के इस video के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने smartphone को यूज करके अच्छी पिक्चर्स खींच सकते हो। तो आप अगर एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर नहीं हो तो इस video में आपको एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर बना के ही छोड़ेंगे। आप इस smartphone को यूज करके इस बार Diwali की ऐसी पिक्चर्स खींचोगे कि सब में छा जाओगे। मेरा नाम है Vipin Gaur और मैं एक फैशन एडवर्टाइजिंग फोटोग्राफर हूं। पर आज के इस video के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने smartphone के कैमरा को यूज करके इस Diwali पे शानदार पिक्चर्स खींच सकते हो। सबसे पहली टिप बहुत ही बेसिक टिप है, लेकिन बेसिक टिप होने का मतलब ये नहीं है कि आप इसको नज़रअंदाज कर दो, क्योंकि बेसिक चीज़ें ही ज़्यादातर लोग नज़रअंदाज करते हैं। और बेसिक टिप ये है कि आपके फ़ोन के अंदर जो ये पीछे लेंस दिए हुए हैं, इन लेंसेज को आपको क्लीन करना चाहिए। ये smartphone आपके पर्स में रहता है, आपके बैग में रहता है, आपके पॉकेट में रहता है और इसके लेंसेज गंदे हो जाते हैं, तो इसके लेंसेज को साफ करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लेंसेज साफ नहीं करेंगे तो एक अजीब सी ग्लेयर और सॉफ्टनेस आपको मिलेगी आपकी इमेजेस के ऊपर, वो शार्पनेस वहां पे खत्म हो जाएगी। अब इसको साफ कैसे करना है, तो सिंपल सी चीज है, जो चश्मा साफ करने वाला कपड़ा आता है ना, वो बहुत स्मूथ होता है, उसको यूज करके इसको साफ कर लो। चश्मा साफ करने का स्प्रे आपके पास में है, उसको भी आप यहाँ पर यूज करके इसको साफ कर सकते हो। सो आपके कैमरा के इन लेंसेज को साफ करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगली मेरी टिप है कि आपको अपने smartphone के कैमरा को सही तरीके से फोकस करना चाहिए। अगर आपने सही जगह पर फोकस नहीं किया तो आपकी कैमरा के अंदर जिस सब्जेक्ट को आप शूट करना चाहते हैं वो आउट ऑफ फोकस हो जाएगा। फोटोग्राफी के अंदर दो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, फोकस और एक्सपोजर, और ये दोनों ही चीजें आप अपने smartphone के अंदर यूज कर सकते हो। सो आपको करना यह है कि आप अपने कैमरा को जैसे ही पॉइंट करोगे जिस तरफ आपको इमेजेस खींचनी है, तो जिसकी आप पिक्चर खींचना चाह रहे हो उसके ऊपर आपको टैप करना है और टैप को दबा के रखोगे तो वहां पर एक लॉक आ जाएगा। लॉक का मतलब यह है अब आपके smartphone के कैमरा ने फोकस लॉक कर दिया है अब वो किसी और जगह पे फोकस नहीं करेगा। जो अगली टिप है वो भी इसी के साथ जुड़ी हुई है, वो है एक्सपोजर। सो आपको एक्सपोजर करेक्ट करना है, मतलब ये कि आपकी इमेज कितनी डार्क आएगी और कितनी ज्यादा ब्राइट होगी, ये डिपेंड करता है एक्सपोजर से। सो यहां पर बहुत सिंपल तरीके से आप एक्सपोजर को सेट कर सकते हैं। आप जैसे ही टैप करेंगे सब्जेक्ट के ऊपर, उसके नीचे या उसके साथ में स्लाइडर आ जाएगा, डिपेंड करता है कि आप कौन सा फोन यूज कर रहे हो, वो स्लाइडर आ जाएगा। उस स्लाइडर से आप कम ज्यादा करके आप अपनी इमेज के एक्सपोजर को करेक्ट कर सकते हो। Diwali पर बहुत सारी लाइटें लगी हुई होती हैं, दिए जले हुए होते हैं, दिए की लाइट को ही आप कैप्चर करना चाहते हो तो आपको अपने कैमरा को कहना पड़ेगा कि भैया मेरे को यहाँ पे एक्सपोजर कम करना है ताकि आसपास की लाइटें ना आए। और अगर आप चाहते हो कि बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाए तब आपको इसको लॉक करके इसको आपको ओवर लेके जाना पड़ेगा। तो बहुत सिंपल सा है, सिंपल टैप करो, फोकस करो और उसके बाद नीचे जो एडजस्टमेंट दी हुई है उससे आप ब्राइटनेस या डार्कनेस सेट कर सकते हो। सो ये जो चीजें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ ना, ये मैं आपको बता रहा हूँ जो कि आप बहुत आराम से यूज कर सकते हो। अभी मैं प्रो मोड पे नहीं आया हूँ, वो थोड़ी देर बाद में आऊंगा। अब अगली टिप यह है कि आपके smartphone में जो पीछे लेंसेज बने होते हैं ना, ये लेंसेज सिर्फ शो के लिए नहीं होते। आपके smartphone में अगर तीन चार लेंसेज दिए हुए हैं तो उनको पहले चेक कर लो कि कौन सा लेंस क्या करता है। और सिंपल सा तरीका है, जैसे मेरे पास यहाँ पर तीन लेंसेज यहाँ दिए हुए हैं तो मेरे पास अंदर आ रहा है पॉइंट सिक्स, वन एक्स और थ्री, यानी कि ये तीनों जो लेंसेज हैं, एक लेंस है मेरा अल्ट्रा वाइड, दूसरा लेंस है मेरा वाइड और तीसरा लेंस है टेली। सो आपको जिस तरीके की पिक्चर खींचनी है उस तरीके का लेंस आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अब आप कहोगे कि जी हम तो जूम भी तो कर सकते हैं। जूम अगर आप इस तरीके से कर रहे हो, डिजिटली जूम कर रहे हो, तो आपकी इमेज में कभी भी क्लैरिटी नहीं आएगी। सो अगर आपको पोर्ट्रेट खींचना है तो टेली के ऊपर जाओ, आपको यहाँ पे थ्री एक्स मिल जाएगा और उसके बाद सिंपल ऐसे जा करके आप पिक्चर क्लिक कर दो। और अगर आपको लग रहा है ज़्यादा वाइड एरिया आ रहा है तो आप थोड़ा पास चले जाओ, थोड़ा पीछे चले जाओ, और या फिर इमेज खींचने के बाद में उसको क्रॉप कर लो, उसमें आपको ज़्यादा बेटर डिटेल्स मिलेंगी बजाय इसके कि आप यहाँ से इमेज को जूम करो। अब अगली मेरी टिप यह है कि लेजी मत बनो, सही तरीके से एंगल ढूंढो। खड़े खड़े आप ऐसे पिक्चर लेते हो तो यार कैसे डिफरेंट पिक्चर्स आएंगी। नीचे बैठो, घुटनों पे थोड़ा सा जोर डालो, नीचे जाओ, नीचे बैठ करके पिक्चर खींचो। आप इस तरीके से भी बहुत ही लो एंगल आप अचीव कर सकते हो, बहुत ही लो एंगल से आपको शॉट मिलेंगे। और जो अनयूजुअल एंगल्स होते हैं ना, उनको देखने में बहुत मजा आता है, क्योंकि यूजुअली आप क्या है, हम एक लेवल पे चलते हैं, हम एक लेवल पे खड़े होते हैं, एक लेवल पे बैठे होते हैं। अगर आप उसी लेवल से पिक्चर्स को खींचोगे तो वो मजा नहीं आएगा उसके अंदर। पर जैसे ही आप बिल्कुल हाइट पर जाते हो या बिल्कुल नीचे लो के ऊपर आ जाते हो तो इमेजेस के अंदर वाव फैक्टर आ जाता है। सो आपको अपना सही एंगल ढूंढना है, थोड़ी सी मेहनत करनी है, तभी आपको बहुत अच्छी पिक्चर्स मिलने वाली हैं इससे। अभी तक जो मैंने आपको टिप्स दिए हैं उन टिप्स को यूज करके आप बहुत अच्छी पिक्चर्स ऑलरेडी खींच सकते हो। पर अगर आप नेक्स्ट लेवल पे जाना चाहते हो, अगर आप अपने smartphone के कैमरा को फुल पोटेंशियल पे यूज करना चाहते हो, तो आपको जाना चाहिए प्रो मोड में। हर smartphone के अंदर आजकल प्रो मोड या मैनुअल मोड आता है।
लोग उसमें जाने से डरते हैं, पर आज मैं आपको कुछ ऐसी टिप देने वाला हूं जिससे कि आप डरोगे नहीं, आप आराम से प्रो मोड के अंदर जाओगे और अपने smartphone को बहुत ही बिंदास तरीके से यूज करोगे। तो सबसे पहले आपको करना ही है कि आपको अपने फोन के अंदर ढूंढना है प्रो मोड। आप मोर प्रेस करोगे, अब प्रो के अंदर आपको तीन चीजें मिलेंगी। आपको मिलेगा आईएसओ, आपको मिलेगा शटर और आपको मिलेगा white balance. So white balance के ऊपर मैं बाद में आता हूं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आईएसओ की और शटर की, और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको यहाँ पे बताता हूं, ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करूंगा। आईएसओ जितना ज्यादा बढ़ेगा आपकी इमेज में उतनी ज्यादा नॉइस आएगी, शटर जितना ज्यादा घटेगा आपकी इमेज में उतना ही ज्यादा मोशन आएगा। सो, शाम के टाइम अगर आप पिक्चर खींच रहे हो, लाइट वहां पर कम है, सो या तो आपको आईएसओ को बढ़ाना पड़ेगा या फिर आपको शटर को घटाना पड़ेगा। सो यहाँ पर हम करके एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको काम करना यह है कि आप अपने आईएसओ को यहाँ पर 400 तक ले आओ। 400 तक आईएसओ बहुत अच्छे से काम करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद में अब आपको शटर के ऊपर जाना है और शटर को आपको तब तक सेट करना है जब तक कि आपको बहुत सही तरीके की ब्राइटनेस आपकी इमेज में ना मिले। एक चीज का ध्यान रखना, जब आप शटर को छेड़ोगे, आगे पीछे लेकर के जाओगे तो लाइट फ्लिकर होने लगेगी। इससे बचना है आपको। जितनी भी diwali की लाइटें होती है ना, उन सबके अंदर फ्लिकरिंग होती है, तो उस फ्लिकरिंग को आपको यहाँ पे संभालना है। तो आपको शटर को तब तक एडजस्ट करना है जब तक कि वो फ्लिकरिंग बंद ना हो जाए। एक सेटिंग पर डेफिनेटली वो फ्लिकरिंग बंद हो जाएगी। तो फ्लिकरिंग के अकॉर्डिंगली आप अपने शटर को सेट कर लो। सो एक बार दोबारा से आप आईएसओ के ऊपर जाओ और अब उसको सेट करो, आपकी इमेज की ब्राइटनेस एडजस्ट हो जाएगी। अब तीसरी चीज जो इसके अंदर है वो है White Balance. अब White Balance करता यह है कि वो या तो आपकी इमेज को कूलर टोन की तरफ ले जाता है, यानी कि ब्लूइश टोन आ जाती है उसके अंदर, या फिर वो येलोइश टोन की तरफ लेके जाता है, वार्म टोन। सो आपको देखना यह है कि आपको इमेज कैसे चाहिए। तो मेरे को वार्मर टोन ज्यादा पसंद है, diwali है तो वार्म टोन ही होनी चाहिए, लेकिन बहुत ज्यादा पीली नहीं हो जानी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने बिल्कुल ही इसको येलो की तरफ ले गए और पीली पीली पिक्चर्स खींच ली और बाद में मुझे कहोगे ये क्या करा दिया यार आपने। तो मैं आपको यहाँ पर सिंपल सा बता रहा हूँ कि आपको जैसे कलर्स चाहिए उस तरीके के कलर्स के हिसाब से आपको अपने White Balance को सेट करना है। ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। एक बार दोबारा से इस video को चलाओ, एक एक टिप को दोबारा से सुनो, बहुत आसान है। अभी सुनने में शायद कंफ्यूजन हो गया हो। अपने smartphone को निकालो, उसके कैमरा को ऑन करो और ये सारी सेटिंग्स आपको आराम से दिखाई दे जाएंगी। सो आपको इन सब चीज़ों को ट्राई करना चाहिए और उम्मीद करता हूं कि आप बहुत अच्छी अच्छी diwali की पिक्चर्स इस बार खींच पाओगे। अगर आपके पास कुछ सवाल हैं, आप मुझसे पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हो। diwali से पहले ही पूछ लेना यार, diwali निकल जाएगी उसके बाद अगर आप मुझसे पूछोगे कि diwali पे कैसे हम अच्छी पिक्चर्स ले सकते हैं तो मज़ा नहीं आएगा। और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि इन सभी सवालों के जवाब diwali से पहले पहले आपको दे दूं, ताकि आप बहुत ही शानदार इमेजेस खींच पाओ। सो मेरी तरफ से आप सभी को diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएं।